अभी आप यह जो देख रहा है instrument का control panel है जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं और यह PLC आप इसको बोल सकते हैं यहाँ पे आप इसको आयो बोला जाता आयो पैनल का और यह जितना भी क्यवल यहाँ पे आया हुआ है वो सब JBS आया फेल्ड साइट से और यहाँ पे जो पैन है चलिए वीड़ियो को सुरु करते है सबसे पहले पैनल को चालू करने की लिए यहाँ पर सप्लाई आता यह जो कि YouTube से आता है तो यहाँ पे पैनल का मतलब लोट के हिसाब से कितना है यहाँ से सर्केट जारा रहा लोट कंशाप से यहाँ परramos पर सरकैट आता है जैसे कि एसी पाउर है, दो EPS पाउर का और एक non AC सप्लाई आ रहा है यहां पर, उसके बाद में यह जैसे ही MCP कॉन करेंगे, तो यह PSU में सप्लाई जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, 4 PSU लगा है, 1, 2, 3, 4, PSU को बाद में यह जो पारा मॉंट का डैयोड है, उसमें जाता है, उसके बाद में सप्लाई को सब यह मोडलर में आते हुए, सब ही को वहाँ पर कनेक्टर में डिवाइड किया जाता है, जैसा कि आप मोडलर देख रहे हैं, तो वह हिसाब से इसमें सप्लाई डिवाइड होता है, जैसा कि 6 V, 7 V, 8 V, 10 V, और 24 V, यहनि 24 V भी सप्लाई यहां स इसमें डिवाइड होता है, उस परकार से आप देख सकते हैं, अलग-अलग यहां पर कनेक्टर लगा हुए, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहां पर 6 V, 60 V, और उसी परकार से इसमें 24 V का भी है, जहां-जहां अलग-अलग मतलब हिसाब से उसका लगाया गया है, सबसे पहल बाहर ही, अब यह बाहर लटका हुए, पहले फेरूल इसमें डालेंगे, फेरूलिंग के हिसाब से यहां पर TV नंबर दिया होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं, CIN, आप देखिए, CIN-8A TV-01, तो उसमें का मतलब केवल यहां पर होगा, जो आपना DB से आ रहा है, तो उसका केवल, यहां पर कनेक्ट होगा, तो यह बी के हिसाब से यहां पर अलग-अलग टर्मिनल हो, इस आप से यहां पर कनेक्टिंग होता है, फेरूल कुछ इस परकार से जैसे कि यह पैनल का कौन सा टीवी से जा रहा हो, टीवी नंबर यहां पर देख रहे हैं, टीवी फोर से, और जा रहा है यहाँ पर 402 यह पैनल नंबर है और यह कहाँ पर जाएगा तो यहाँ पर JVD103 और यहाँ उसके बाद में यह जो जा रहा है L50 उसमें जा रहा है अपना लिमिट सुच में इस परकार से जैसे कि मतलब यह TV से JV में जाएगा और JV से लिमिट सुच सॉलनेट वाल जैसा भी वहाँ पर इस्टुमेंट लगा है सब में जाएगा उसके बाद में यहाँ से दिखिए जो डेटा क्यों जा रहा है सीधा वह डाइरेक्ट अपना डिस्यस रूम में जहां कॉंप्यूटर लगा रहाता है वहाँ पर जाता है सीधा तो वहाँ से आप मतलब ज यहां से dissip कोडा भाइब कर सकते हैं सीधा वहाँ पर बैटके मतलब पूरा कंट्रोलिंग कर सकते यहां पर आने का भी जरूवत नहीं रहें बाद में यह इसके बाद में वहाँ पर कनेक्शन होगा तो आप देख सकते हैं सेम यह दूसरा भी पैनल जो है उसी परकार से है Claro सेम उसी परकार से यहां पर आप देख सकते हैं यह जो मोडुलर से वायर आ रहा है यहां पर सब कनेक्टेड है और यहां पर 6 वोल्ट, 60 वोल्ट ऐसा सब दिखा रहा है तो जहां जहां पर जो वोल्ट का है वहां पर सिरियल नमबर से आपको वायर को कनेक्ट कर दहा है जैसे पर जो मसपार लगा हुआ है वो 24 वोल्ट का ही लिंक है बाकी यहाँ पर कहीं पर लिखा हुआ है 6 V, 60 V, तो हैं साब सेमा बर अलगस भी वोल्टेज, पर वाईट किया जा रहा है जैसा कि आप देख अप सकते हैं 24 वॉल्ट वोल्टेडेसी चाहिए एक कॉंटेक्टर सब मतलब सेमी नंबर लिखा हुआ है लेकिन यहां पर वोल्टेज अलाग प्रवाइड किया जा रहा है जो हिसाब से जिसको वोल्टेज चाहिए वह रहा है इसका भी सिस्टम ओई यह तो दोनों पैनल एक ही में टेच है इसके बाहर में डेसिंग करके देख सकते हैं यहां पर फिरूल हो चुका है फिरूलिंक को करने के बाद में यहां पर कनेक्शन करेंगे इसके बाद मैं आगे मैं दिखा देता हूं फिल्ट साइड में केवल कहां जाता है कि इस परकर से काम करता है आप देख सकते हैं फिल्ट क्यवाल यह जो आ रहा है इस साइड में पूरा डिस्ट्रिबीट हो गए यहां से यह सब क्यवाल यहां पर आया है जैसे कि यह लिमिट इस तरीका से यहां पर डिवाइड हो रहा है अब सभी को सप्लाई के जैसे किसी को 24 वोल्ट का सप्लाई के रिक्वारे सेबन बोल्ट और यहां पर टेन बोल्ट वो हिसाब से इसको डिस्ट्रिब्यूट किया जाता है बाकि आप देख सकते हैं सभी में सेम यह दूसरा अभी है यहां से भी सभी आउटपूट जा रहा है यहां जो वाल लगा हुआ है उसमें तो सभी का लगबख सेम ही सिस्टम है वो इसी परकार से सब काम करता है आसा करते हैं यह वीडियो साब लोग को कुछ नौलेज मिला होगा इंस्टुमेंट पैनल और डिस्यस और पिलसी के बारे में तो इसी तरह का अलेक्टिकल नौल वीडियो दखने के लिए पिलेश चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए नमस्कार जैहिंद